नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, आप सभी अक्सर देखते होंगे कि मोटापा एक बहुत ही गंभीर समस्या है और ये जिस किसी को हो जाती है वो हर रोज़ यानी कि नित्य प्रयत्न करता है या यूँ कहें कि हर घड़ी चाहता है कि कैसे हमारा वेट लॉस हो जाए, इसके साथ साथ हमारी शारीरिक शक्ति भी क्षीण न हो और हमारे सुंदरता पर भी कोई प्रभाव ना पड़े। डाइटिंग करते हैं तो कहीं ना कहीं फेस पर भी असर दिखने लग जाता है या फिर हम शारीरिक रूप से कमज़ोर होने लगते हैं। तो कौन सी ऐसी औषधियाँ हैं जिनका प्रयोग करके हम अगर अपना वेट लॉस करते हैं तो हमें कोई लॉस भी नहीं होगा, यानी कि हमारे शरीर को हमारा खान पान भी सही रहेगा, डाइजेस्टिव सिस्टम भी सही रहेगा और हमारा साथ के साथ वज़न भी कम हो जाएगा। वज़न कम करना इसलिए ज़रूरी है कि मोटापा खुद ब खुद यानी कि अपने आप में बहुत सी बीमारियों का घर होता है। जी हाँ, बेली फैट को ख़त्म करने के लिए आज हम आपको सस्ती से सस्ती और असरदार दवा बता रहे हैं जिनके सहारे आप अपने वज़न को कम कर सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए होगा लहसुन, नींबू, सौंफ और नमक। जी हाँ, इनका प्रयोग करके आप अपने वज़न को कंट्रोल कर सकते हैं। सबसे पहले लहसुन के बारे में जानते हैं। लहसुन के अंदर तेज गंध पाया जाता है। आप सभी जानते हैं कि लहसुन में बहुत तेज गंध होता है। ये इसलिए होता है क्योंकि इसके अंदर हाई मात्रा में न्यूट्रिशन पाए जाते हैं। लहसुन के अंदर एलिसिन नाम का कंपाउंड होता है जो कि आपको हेल्दी रखने के लिए बेहद ज़रूरी होता है। इसके अंदर fibre, vitamin B one, vitamin B six, vitamin C, phosphorus जैसे कई पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि बहुत ही हाई मात्रा में होते हैं। आपकी बॉडी के बढ़े हुए फैट को कम करने के लिए ये बहुत ज़रूरी होता है। साथ ही ये आपके बढ़े हुए कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है। ये बढ़े हुए बीपी को भी कंट्रोल कर सकता है। साथ ही मेटाबॉलिज्म को फास्ट करता है, पाचन क्रिया को मजबूत भी करता है ये। जी हाँ, अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपकी पाचन क्रिया भी दुरुस्त रहती है, पेट में गैस भी नहीं बनता है, जिसकी बदौलत ये आपके वजन को नियंत्रित करता है। जिसको भी लो बीपी की प्रॉब्लम है, यानी कि जिन्हें लो बीपी की समस्या है, उन्हें इसका सेवन नहीं करना चाहिए। इसके बाद दूसरी चीज़ जो आपको चाहिए होगी वो चाहिए होगा नींबू। नींबू के अंदर हाई मात्रा में vitamin C, pectin, limonene, citric acid पाया जाता है, जो कि हमारे बॉडी फैट को ऑटोमेटिकली गला करके पेशाब के रास्ते बाहर निकाल देता है। नींबू के अंदर बायोफ्लेवोनॉइड्स नामक एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, जो कि नींबू की इतनी खासियत को बढ़ा देता है, जिसकी बदौलत नींबू हमारे पेट और स्किन सभी के लिए बेहद ही लाभकारी हो जाता है। जी हाँ, आपके पेट को भी तंदुरुस्त रखता है और आपकी स्किन को भी हेल्दी रखता है नींबू, जिसकी बदौलत आप अपने वजन को नियंत्रित कर सकते हैं और अपनी खूबसूरती को भी बरकरार रख सकते हैं। इसके बाद इसमें प्रयोग करना है आपको सौंफ का। सौंफ के अंदर कैल्शियम, सोडियम, पोटेशियम और आयरन जैसे तत्व पाए जाते हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए लाभकारी होते हैं। सौंफ हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत मजबूत बनाता है। जी हाँ, सौंफ की मदद से आप अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को मजबूत बना सकते हैं। खास करके देखा होगा आपने कि जब हाँ भी आप खाना खाने जाते हैं अच्छे होटल्स में या कहीं भी, तो वहाँ पे आपको खाने के बाद सौंफ दिया जाता है। वो इसीलिए क्योंकि आपकी पाचन क्रिया सही रहे। ये कब्ज की समस्या को दूर करता है, साथ ही मेटाबॉलिज्म भी फास्ट करता है, जिसकी बदौलत आपके वेट लॉस करने में ये बेहद ज़रूरी सामग्री के रूप में बन जाता है। अब इसको बनाना कैसा है, इस पे ध्यान दीजिए। एक गिलास पानी लेना है आपको, उसमें आपको सौंफ डाल देना है और इसको उबालना है, आपको खौलाते रहना है, तीन बार खौलाना है आपको। यानी कि आपने मान लीजिए तीन गिलास पानी लिया है तो आप दो भाग पानी उड़ जाने दीजिए, एक भाग जब पानी बच जाए खोलने के बाद, तब इसमें आप आधा नींबू निचोड़ दीजिए। इसके बाद इसमें स्वाद के अकॉर्डिंग थोड़ा नमक डाल लीजिए, ठंडा होने दीजिए इसको। जब ये ठंडा हो जाए तब आपको लहसुन के जवे खा लेने हैं और ऊपर से ये पानी पी लेना है जो कि आपने बनाया है अपने वज़न को लॉस करने के लिए। ध्यान रखें कि स्टार्टिंग में जब आप इस ड्रिंक को पी रहे होंगे तो आपको ये बहुत कड़वी लगेगी, लेकिन अगर आप चार पाँच दिन लगातार पियेंगे तो आप इसके हैबिटेंट बन जाएंगे, यानी कि आप आराम से पी पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर हमें अपने वज़न को कंट्रोल करना है, अपने आप को स्वस्थ रखना है, अपनी बॉडी फिट रखनी है, एप्स बनाने हैं, तो ये बेहद ज़रूरी है कि हम स्लिम हों और स्लिम होने में ये बेहद ही कारगर औषधि है। तो जिसे भी अगर अपना वज़न कम करना होगा उसके लिए ये मुंह की कड़वाहट थोड़ी देर की बर्दाश्त करना बहुत बड़ी बात नहीं होगी। अब इसको कैसे इस्तेमाल करना है इस पे ध्यान दीजिए। तीन दिन, थ्री डेज आपको इसे लगातार पीना है। जी हाँ, और खाली पेट पीना है, सुबह सुबह पीना है। ये ध्यान रखें कि आपको सुबह सुबह पीना है और खाली पेट है तभी पीना है। पीने के एक घंटे बाद तक आपको कुछ भी खाना पीना नहीं है, इस बात का आप ध्यान रखें। और तीन दिन पीने के बाद चौथे दिन आपको क्या करना है, इस ड्रिंक को नहीं पीना है। चौथे दिन बस गर्म करके आपको पानी पी लेना है। जी हाँ, गर्म पानी पीना है बस। इसके बाद फिर से अगले दिन से आप तीन दिन लगातार इसे पिएं, फिर चौथे दिन आप पानी पिएं गर्म। अगर आप ऐसा लगातार करते हैं जब तक कि आपका वज़न कंट्रोल नहीं हो जाता है, तो आपका वज़न खुद ब खुद कंट्रोल होने लगेगा। लेकिन अगर इसके साथ साथ आप बाहर के फास्ट फूड को छोड़ देते हैं, नहीं खाते हैं और आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपके लिए सबसे ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि एक्सरसाइज आपके बॉडी को एक अच्छा शेप देगा। ये तो आपके वज़न को कम करेगा, लेकिन आपकी बॉडी को एक शेप चाहिए होती है अच्छी सी, जिसकी वजह से आप आकर्षक दिखें। तो इसके लिए बेहद ज़रूरी है कि आप एक्सरसाइज नियमित रूप से करें, आपका वज़न भी तेज़ी से घटेगा और आपकी बॉडी शेप में भी रहेगी। इसके अलावा आप फास्ट फूड का जितना ज़्यादा त्याग कर दें उतना ही अच्छा होगा आपके लिए। तो दोस्तों, इस प्रकार से अगर आप इस नुस्खे को प्रयोग में लाते हैं तो आप अपने वज़न को आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।